अध्याय सत्रा भारती अर्थ व्यवस्था का स्वरूप भाग दो उद्योग एवं सेवा छेत्र उद्योग शेत्र इंडस्ट्रियल सेक्टर साथ वर्षों की जलक प्रारंभिक दोर हमारे देश में स्वतंत्रता के पूर उद्योगों का विस्तार सिमित था कुछ ही बड़े उद्योग जैसे जूट, सूतिवस्थ्र, लोहस्पात, सिमेंट, आधि संचालित थे उस समय हमारे देश की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या गाउं में निवास करती थी उद्योग में भी रोजगार की दृष्टी से कुटिर उद्योग की भूमिका महत्तपूर्ण थी श्रमिको का एक बड़ा समू इन छोटे-छोटे ग्रामीड व्यवसायों में कारे रत था दंडार एक 17.1 को देखने से पता चलता है कि वर्ष 1959 से 2019 के 60 वर्षों के अंतराल में जीडीपी में उद्योगों का योगदान 17 प्रतिशत से बढ़कर 28 प्रतिशत हो गया इसी अंतराल में कुल रोजगार में उद्योगों की भागीदारी 11 प्रतिशत से बढ़कर 22 प्रतिशत हो गई इन 60 वर्षों के अंतराल में उद्योगों में कमी नहीं हुई है आजादी के पश्चात उद्योगों के विकास के लिए सरकार ने कई कदम उठाए इसका प्रमुकुद्देश और द्योगिक विकास के साथ साथ अपनी आवशक्ताओं की पूर्ति के लिए आत्म निर्भरता को प्राप्त करना था इसलिए नवीन उद्योगों की इस्थापना के लिए सरकार द्वारा आधारभूत उद्योग जैसे बिजली, खनिज, धातु, मशीनरी आदी पर जोर दिया गया इनकी जरूरत सभी कारखानों को होती है फल सरूप आधारभूत उद्योगों के सहारे अन्युद्योग तेजी से इस्थापित होने लगे इससे उद्पादन एवं रोजगार में वृद्धी हुई आधारभूत उद्योगों की इस्थापना करना एक चुनोती थी क्योंकि इसमें विशाल पूंजी के साथ साथ लंबा समय लगता है उद्पादन के लिए बिजली उद्पादन के लिए बिजली घर पावर प्लांट के स्थापना में लगबग 5 से 10 वर्ष लग जाते हैं इसलिए ये उद्ध्योग सरकार दोरा इस्थापित किये गए स्वतंत्रता प्राप्ती के बाद वस्तों के उत्पादन में आत्मी निर्भरता वर्रोजगार में विद्धी के लिए कारखानों के इस्थापना का तेजी से प्रेयाश किया जाने लगा व्रिहत या बड़े उद्योगों में लौह इस्पात, भिजलीघर, खनी जाधारित सैंत्रों की स्थापना सरकारी शेत्रों में प्रारंव की गई सुधारों का दौर उद्योगों के विकास के लिए सरकार ने कई नीतिया बनाई उदाहरन के लिए कुछ शेत्रों में उत्पादन का अधिकार छोटे उत्पादकों को दे दिया गया जैसे हैंडलूम, हतकरगा से कपड़ा उत्पादन का कार्य बड़े उध्योगों को इस शेत्र में उत्पादन की अनुमति नहीं दी गई ताकि बड़े उद्योगों की प्रतिसपरधा से ये उद्योग बज सके साथ ही इन छोटे उद्योगों से अधिक लोगों को रोजगार मिल सके बड़े उद्योगों के लिए लाइसेंसिंग प्रणाली की व्यवस्था की गई और उनके उत्पादन की मात्रा निश्चित कर दी गई समय के साथ इस उद्योगिक नीती में कठिनाई आने लगी उद्योगों की इस्थापना के लिए लाइसेंस प्रणाली से जटिलता बढ़ गई और कागजी कारिवाही में बहुत लंबा समय लगने लगा कुछ प्रभावशाली लोगों को आसानी से लाइसेंस प्राप्त हो जाते थे इससे बड़े उद्योगपतियों को लाब हुआ लेकिन छोटे उद्योगपतियों को समस्याओं का सामना करना पड़ा कुछ शेत्रों में बड़े उद्योग पत्यों का एकाधिकार इस्थापित होने लगा और इन शेत्रों में प्रतिसपर्धा नहीं रही परिणाम सुरूप तक्नीकी विकास के लिए प्रोथसाहन नहीं मिल पाया एवं उत्पादन की मात्रा भी सीमित हो गई इस प्रकार प्रारंभिक दौर के दौरान उद्योग जगत में उत्पादन और रोजगार शुरू में तेजी से बढ़ा परन्तु इसके पश्यात या प्रक्रिया कई समस्याओं से गिरने लगी और उद्योगों का विस्तार धीमा हो गया सरकार द्वारा संचालित कई फैक्ट्रियां घाटे में चलने लगी और इन्हें चलाए रखने के लिए सरकार प्रतिवर्ज सहायता राशी प्रदान करती रही उमीद थी कि ये फैक्ट्रियां आत्मनिर्भर हो जाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हो सका हमारी व्यवस्ता में पूंजी की कमी वह बेरुजगारी की समस्या हावी होने लगी सन 1990 के दशक में अध्योगिक नीती में परिवर्तन किया गया और समस्याओं को सुलजाने का प्रयास किया गया इससे नए उद्योगों की स्थापना को बढ़ावा मिला और कुछ वस्तों के आयात निर्यात में छूट दी गई और द्योगिक नीती में बदलाओ से अन्य देशों के निजी उद्योगों को भारत में आने का प्रोथसाहन मिला लाइसेंसिंग प्रणाली समाप्त कर दी गई और बड़े उद्योगों को कुछ सुरक्षी शेत्रों के लिए अनुमती दी गई घाटे में चल रहे सरकारी कारखानों को सुधारने के लिए निजी लोगों को आमंत्रित किया गया प्रतिसपर्धा बढ़ाई गई साथ ही सरकारी उद्योगों को परिवर्टन के लिए भी प्रोथसाहित किया गया जिससे उत्पादन में व्रधी हो सके उधारवादे तरीके से उद्योग कलकार खाने सूचना एवं संचार शेत्र में निजी एवं विदेशी निवेश आमंत्रित किया गया इससे नए उद्योगों की स्थापना का कारे प्रारम हुआ